अगर आप एक प्रिंटर ख़रीदने जा रहे हैं तो प्रिंटर को सोच समझ कर खरीदीजिएगा, क्योंकि प्रिंटर एक हाई कॉस्ट का सामान है। इसलिए जब आप उसको ख़रीदें तो उसके पूरे रिव्यू पढ़िएगा, उसके सारे स्पेसिफिकेशन पढ़िएगा, उसके बाद उसको बाय कीजिएगा। आज के इस वीडियो में हम एचपी के दो प्रिंटर को कंपेयर करेंगे। एचपी कंपनी काफ़ी पुरानी मल्टीनेशनल और एक ब्रांडेड कंपनी है जो बहुत सारे प्रिंटिंग के सामान बनाती है, लैपटॉप भी बनाती है। आज दो प्रिंटर को हम कंपेयर कर रहे हैं। पहला है M one two six N W, दूसरा है M F P one thirty six N W. दोनों ही एच पी के हैं। इन दोनों को कंपेयर करेंगे, इनके जो फीचर्स हैं, प्रॉपर्टी हैं, उनको चेक करेंगे कौन सा प्रिंटर बेस्ट है। वीडियो को एंड तक देखिएगा। आप देख रहे हैं BestWale, यहाँ मिलता है आपको शानदार कंपैरिजन, बेहतरीन रिव्यू। ऐसी वीडियोस पाते रहने के लिए चैनल को Subscribe जरूर कीजिए। वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दें, दोनों प्रिंटर के जो प्राइस है वो चेंज होते रहते हैं। दोनों के लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है। रिव्यू चेक कीजिए, इनके स्पेसिफिकेशन चेक कीजिए, इनके लेटेस्ट प्राइस चेक कीजिए। बाय करना चाहें तो बाय भी कर सकते हैं। अब देखते हैं इनका कंपैरिजन। पहला हमारा प्रिंटर है M one two six N W, जो एक बेस्ट सेलर प्रिंटर है। दूसरा प्रिंटर है M F P one thirty six N W, ठीक है। इसका सबसे पहले बात करते हैं फंक्शनैलिटी की, यानी कि दोनों प्रिंटर में कौन सा फंक्शन है। एक प्रिंटर दो तरीके के आते हैं। पहला होता है कि भाई सिंगल फंक्शन या मल्टी फंक्शन। तो दोनों प्रिंटर मल्टी फंक्शन है, दोनों ही प्रिंट, स्कैन और कॉपी कर सकते हैं। इसके बाद स्कैनर टाइप की बात करते हैं तो स्कैनर दोनों का फ्लैट बेड स्कैनर है, यानी कि पेपर को रखना है सीधा और ये सीधा को स्कैन करता है। इसके बाद देखते हैं इसका प्रिंट आउटपुट। तो दोनों प्रिंटर आपके ब्लैक कलर का इंक से प्रिंट करते हैं, ओनली ब्लैक एंड वाइट, इसके अलावा कलर नहीं है। इसमें जो डुप्लेक्स प्रिंटिंग की बात करते हैं, डुप्लेक्स प्रिंटिंग क्या होता है, आपने एक पेज लगाया, उसके दोनों तरफ आप प्रिंट करना चाहते हैं तो डुप्लेक्स प्रिंटिंग वाले जो प्रिंटर आते हैं वो अपने आप दोनों ही तरफ प्रिंट कर देते हैं, आपको पेज घुमाना नहीं पड़ता। एक बार प्रिंट करते हैं फिर वापस उसी पेज को वो वापस अंदर लेकर उसको उल्टी तरफ प्रिंट करके बाहर कर देते हैं। इन दोनों प्रिंटर के अंदर ये फंक्शन नहीं है, दोनों के अंदर नहीं है, याद रखिएगा। अगर आप कोई डुप्लेक्स प्रिंटिंग बाय करना चाहते हैं तो मैं कोशिश करूंगा डिस्क्रिप्शन में कोई अच्छा सा डुप्लेक्स प्रिंटर लिंक देने की कोशिश करूंगा, उसको भी आप चेक कर लीजिएगा। इसके बाद बात करते हैं डिस्प्ले की। तो डिस्प्ले क्या होता है कि इसमें आप देख पाएँ कि भाई कितने प्रिंटर रह गए हैं, कितने बाकी हैं, तो इसे डिस्प्ले होता है। दोनों ही प्रिंटर में डिस्प्ले दिया गया है, दो लाइन का टेक्स्ट डिस्प्ले है। ख़रीदने से पहले चेक कर लीजिएगा कि शायद इनके जो डिस्प्ले हैं इसमें बैक लाइट नहीं है, यानी कि ये black and white black colour के डिस्प्ले हैं जिसमें अगर आप थोड़ा कम उजाले में इसको चलाएंगे तो आप देख नहीं पाएंगे कितना क्या प्रिंट हो गया, क्या बाकी है, इसलिए आ, इसके अंदर लाइट मौजूद नहीं है। इसको अगर आप इसे कंसीडर करें तो इसको भी आप देखिएगा। इसके बाद बात करते हैं कनेक्टिविटी की। तो कनेक्टिविटी में आपको इसमें चार ऑप्शन मिलते हैं, यूएसबी, वायरलेस, ईथरनेट और ऐप। आप इसे मोबाइल ऐप से भी कनेक्ट कर सकते हैं, ईथरनेट और यूएसबी से भी।
एक बात याद रखिएगा, वायरलेस अगर आप चेक करना चाहें कि वायरलेसली ये कनेक्ट होता है, इसके रिव्यू पढ़िएगा पहले, क्योंकि वायरलेस में दिक्कत भी आती है कभी-कभी। तो इसके एक्चुअल रिव्यू आप पढ़िए डीप में कि भाई वायरलेसली कितनी रेंज तक ये कनेक्ट करता है। इसके बाद बात करते हैं प्रिंट पर मिनट की। कंपनी की तरफ से बताया जाता है कि ये एक मिनट में कितना प्रिंट कर सकता है। तो दोनों प्रिंटर जो है वो 20 पेजेस पर मिनट प्रिंट कर सकते हैं। कॉस्ट पर पेज की बात करें, कॉस्ट पर पेज क्या होता है कि भाई एक पेज प्रिंट पर कितना रुपए का पड़ेगा। तो देखिए ये एक आईएसओ स्टैंडर्ड के हिसाब से होता है, यानी कि एक मानक है उसके हिसाब से। अगर आप लोकल इंक यूज़ करें और कार्ट्रिज अपने हिसाब से यूज़ करें पेजेस, तो वो कम ज़्यादा हो सकता है। लेकिन एक आईएसओ स्टैंडर्ड के हिसाब से देखें तो कंपनी का दावा है कि जो पहला प्रिंटर है M one two six N W, उसमें आपको दो रुपये का एक प्रिंट पड़ेगा, ठीक है। लेकिन जो दूसरा है उसका उन्होंने बताया नहीं, तो हमने कैलकुलेट करके लगभग हम बताएं तो डेढ़ रुपये यानी कि दो रुपये के आसपास ही वो आपको पड़ेगा आईएसओ स्टैंडर्ड के हिसाब से देखें तो। अब बात करते हैं पेज साइज Support की। तो दोनों ही प्रिंटर में A four, A five, B five इस तरीके के पेजेस Support होते हैं, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसके बाद बात करते हैं ड्यूटी साइकिल की। ड्यूटी साइकिल क्या होता है भाई, कंपनी बता देती है कि अगर आपका ये काम है तो आप ये प्रिंटर लीजिए। मान लीजिए कि आप एक बड़े कॉरपोरेट में काम करते हैं और आपको एक महीने में लगभग पचास हज़ार प्रिंट निकालना पड़ता है, तो आप ये प्रिंटर मत लीजिए क्योंकि इनके पुर्जे बोल जाएंगे अगर आप पचास हज़ार प्रिंट निकालेंगे। तो कंपनी ने कह दिया कि भाई ये जो दोनों प्रिंटर है, इसमें जो पहला प्रिंटर है इसमें लगभग आप मैक्सिमम आठ हज़ार अगर आप मंथली प्रिंट निकालते हैं तो आप पहला वाला प्रिंटर लीजिए। अगर अगर आप मैक्सिमम दस हज़ार तक प्रिंट निकालते हो मैक्सिमम, तो आप ये सेकंड वाला लीजिए, यानी कि मैक्सिमम में ज़्यादा से ज़्यादा, कम तो आप कितने भी निकाल सकते हैं लेकिन आठ हज़ार से ज़्यादा ना हो, ठीक है। तो ये इनका ड्यूटी साइकिल कि आप पर मंथ आठ हज़ार तक प्रिंट निकाल सकते हैं पहले में, दूसरे में दस हज़ार तक प्रिंट निकाल सकते हैं। बात करते हैं प्रिंट रेजोल्यूशन की, तो दोनों प्रिंटर जो हैं वो बारह सौ इंटू बारह सौ डी पी I तक मैक्सिमम तक ये प्रिंट कर सकते हैं, जो काफ़ी अच्छी बात है। इसके बाद पेज यील्ड की बात करें, यानी कि एक कार्ट्रिज को भरने पर कितने पेजेस ये प्रिंट करके देगा, तो कंपनी का दावा है कि दोनों ही प्रिंट आपको पंद्रह सौ पेजेस तक प्रिंट करके दे सकते हैं। इसमें वारंटी की बात करें तो दोनों में आपको एक साल की वारंटी मिलती है। और इसका प्राइस की बात करें तो इसका जो प्राइस है दोनों का वो साढ़े पंद्रह हज़ार के ऊपर रहता है। जैसे ये पहला प्रिंटर है, इसका अभी करंट में शायद सोलह हज़ार के आसपास है, इसका आप चेक कर सकते हैं प्राइस वगैरह। अब इन दोनों प्रिंटर का एक ओवरऑल कंपैरिजन आपको बता देते हैं। इन दोनों को आप देख लीजिए, लगभग बिल्कुल बराबर है प्रिंटर और एक जैसे ही है। लेकिन अगर आप बात करें कौन सा सबसे ज़्यादा बिकता है, तो जो पहला वाला है ना, ये ब्लैक कलर का, ये सबसे ज़्यादा बिकता है, ये बात याद रखिए। मतलब ये अभी एक शॉपिंग वेबसाइट पर best, one of the best seller printer है।
और अगर इसके बारे में कोई डाउट हो आपको प्रिंटर का तो आप कमेंट में लिख के पूछ सकते हैं। दोनों की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहाँ जाइए, इनके रिव्यू चेक कीजिए, स्पेसिफिकेशन चेक कीजिए और बाय करना चाहें तो बाय भी कर सकते हैं। कोई भी सवाल हो कमेंट में लिख सकते हैं, हम कोशिश करेंगे उसका जवाब देने की। वीडियो पसंद आया तो Subscribe ज़रूर कीजिएगा इस चैनल को, ऐसे वीडियोस पाते रहने के लिए। कोशिश करेंगे ऐसी वीडियोस आपको देते रहें। वीडियो को देखने के लिए थैंक यू.